जिसे हम ज़िंदगी भर भूलना चाहते हैं, उसे हम कभी भी भूल नहीं पाते। हेलो गाइस, मेरे यूट्यूब पर, यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज आप ये टॉपिक आपने सुना ही होगा, जिसे हम ज़िंदगी भर भूलना चाहते हैं, उसे हम कभी भूल नहीं पाते। वही सबके साथ हुआ है, मेरे दोस्त के साथ यही है। जो वो जिसको भूलना चाहता है, वो उसे भूल ही नहीं पाता। क्यों नहीं भूल पाता? जब भी उसकी याद आती है, पूरा मूड खराब कर देता है। आपको समझ नहीं आएगा होता है, लेकिन आपके पास उसके अलावा उस जिस व्यक्ति को तुम भूलना चाहते हो, उससे बड़ा कोई गोल तुम्हारे पास है, तब उसे याद करने की, करने के लिए तुम्हारे पास टाइम भी नहीं होगा। इतना तुम बिज़ी हो जाए हो जाओ, उसको याद करने के लिए तुम्हारे पास टाइम भी ना बचा हो, तब उसे भूलने की ज़रूरत नहीं होगी, वो तुम्हें याद भी नहीं आएगा। हम्म, ये तो होता ही है। <coughs> जिसको तुम भूलना चाहते हो वो तुम्हारे सामने आ जाए, उस टाइम सामने आ जाए जिस टाइम तुम उसे भूलना चाहते हो। वो तुम्हें देखता रहे, तुम उसके सामने इतना इग्नोर कर दो। इग्नोर करने के बाद वो तो सामने वाली तो क्या सोचती होगी, लेकिन तुम ये सोच सोचोगे कि काश उससे उस टाइम रास्ते में उससे रुक रुक कर उससे बातचीत कर लेता, काश उससे कुछ बात कर लेता या उससे बोल लेता। तुम उस टाइम तो उसके सामने तो तुमने इतना इग्नोर कर दिया जो कोई नहीं कर सकता। बाद में इग्नोर करने के बाद में जब कोई नहीं तुम्हारे पास होता, तब ये सोचते हो काश उस टाइम मैंने इतना इग्नोर नहीं किया होता, तब आराम से बातचीत कर लेते थे, ये क्या हुआ, ऐसे क्यों हो गया, ये सब बातचीत करके समस्या का हल कर लेते।
ये सामने वाली क्या सोचेगी ये तो हमको नहीं पता। हमने इग्नोर तो इतना भयंकर कर दिया, सामने वाली सोचेगी वाह यार क्या ही बंदा था, इतना कुछ होने के बाद मेरे साम, सामने देखा तक नहीं, बात करने की तो बहुत बड़ी बात है, लेकिन उसने तो मेरे सामने देखा ही नहीं, ये सोच रही होगी। लेकिन तुम उसके विपरीत, काश मैं उससे बात कर लेता, ये तो होता। इस जिसने जिसको तुम भूल गए, जिसको तुमने छोड़ दिया, फिर क्या करना है, वो इधर गए या उधर गए। हम्म, इधर गए या उधर गए या फिर मर गए। हम्म, इसके बारे में ऐसे ही लाइफ लेसन वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और कुछ भी नया नॉलेज आपको मिला है तब आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आपने भी कभी भी कैमरे के सामने आके ऐसे बालों को सहलाए हैं या स्टाइलिश किया है, तब स्टाइलिश किए हैं तो एक बार कमेंट कर दीजिए, नहीं तो आप रहने दीजिए। स्टाइल किया हो उस उसने ही कमेंट करना।